नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल Indian Tech जुगाड़ में। दोस्तों, जहां पर आज हम कंपेयर करेंगे Jio की प्राइम membership plan और Non-Prime membership plan को। दोस्तों, Jio ने जब घोषणा की थी कि प्राइम membership के 99 रुपीज़ में आपको प्राइम membership लेना होगा और पर मंथ 303 रुपीज़ का रिचार्ज आपको करना होगा, लेकिन दोस्तों 303 के अलावा भी Jio ने अब 7 नए पैक और लॉन्च कर दिए हैं। तो आज यही बात करेंगे इन 7 पैक्स में से आपको कौन सा पैक चूज करना चाहिए। अगर आप प्राइम मेंबर हैं तो कौन सा पैक लें, अगर आप प्राइम मेंबर नहीं हैं तो कौन सा पैक लें और क्या-क्या इन पैक्स के बीच में दोस्तों डिफरेंस आएगा, तो यही जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं अक्सर आपके लिए ऐसे न्यूज़ और अपडेट लाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो।
सो फ्रेंड्स, प्लान्स को कंपेयर करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं कि जो लोकल कॉल्स, एसटीडी कॉल्स और रोमिंग कॉल्स है दोस्तों, वो सभी के सभी सारे रिचार्ज ऑप्शंस पर फ्री रहेंगे, चाहे तो वो प्राइम मेंबर हो चाहे Non-Prime member हो। तो सिर्फ हम डाटा और उसकी वैलिडिटी है दोस्तों उसी को कंपेयर करने वाले हैं, यानी कि डाटा और जो वैलिडिटी होगी कितने दिनों के लिए हमारा रिचार्ज वैलिड रहेगा, सिर्फ हम वो कंपेयर करेंगे। तो दोस्तों जो पहला plan है वो है 19 रुपीज़ का और इसमें जो आपको मिलेगा वो 200 एम बी मिलेगा प्राइम मेंबर्स को और 100 एम बी डाटा मिलेगा Non-Prime मेंबर्स को, यानी कि डबल डाटा मिलेगा प्राइम मेंबर्स को और इसका वैलिडिटी होगा सिर्फ एक दिन का। अब नेक्स्ट plan की तरफ चलते हैं। जो नेक्स्ट plan है वो है हमारा 49 रुपीज़ का। 49 रुपीज़ में जो डाटा मिलेगा प्राइम मेंबर्स को वो मिलेगा 600 एम बी डाटा और जो Non-Prime मेंबर्स को डाटा मिलेगा वो मिलेगा 300 एम बी डाटा, यानी कि यहाँ पर भी हमें हाफ डाटा मिलेगा प्राइम मेंबर की अपेक्षा। अब चलते हैं इसके वैलिडिटी के बारे में। वैलिडिटी जो होगी 49 वाले रिचार्ज की वैलिडिटी होगी 3 डेज़ के लिए। उसके बाद नेक्स्ट रिचार्ज आता है हमारा 96 रुपीज़ का। 96 रुपीज़ में Jio Prime मेंबर्स को 7 डेज़ के लिए मिलेगा वन जी बी पर डे, यानी कि आपको सात जी बी मिलेगा 1 वीक के लिए, रोज़ाना एक एक जी बी मिलेगा। अगर Non-Prime मेंबर्स की बात की जाए तो 96 रुपीज़ में Non-Prime मेंबर्स को सिर्फ 600 एम बी डाटा मिलेगा, यानी कि जीरो पॉइंट सिक्स जी बी यहाँ पर दिखाया गया है, zero point six G B data मिलेगा, यानी आपको छः सौ जी बी, छः सौ एम बी, सॉरी दोस्तों, छः सौ एम बी डाटा मिलेगा और इसका वैलिडिटी रहेगा 7 डेज़ का। तो यहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा अंतर आ रहा है प्राइम मेंबर्स और Non-Prime मेंबर्स में 96 के रिचार्ज में। नेक्स्ट रिचार्ज जो आता है हमारा वो आता है वो आता है 149 रुपीज़ का। 149 रुपीज़ में आपको मिलेगा two G B data prime members को और Non-Prime मेंबर्स को मिलेगा सिर्फ वन जी बी डाटा। और जो यहाँ पर डिफरेंस आ गया है दोस्तों वो वैलिडिटी का डिफरेंस आ गया है। 149 में आपको पूरा 28 डेज़ का वैलिडिटी मिलेगा और ऐसे ही Non-Prime मेंबर्स को भी 28 डेज़ का वैलिडिटी मिलेगा, लेकिन जो डाटा है वो रिड्यूस हो जाएगा ओनली वन जी बी में और प्राइम मेंबर्स को मिलेगा डाटा टू जी बी।
उसके बाद बात करते हैं हमारे नेक्स्ट रिचार्ज 303 की। तो ये काफ़ी पॉपुलर रिचार्ज है, यहाँ से 303 का जो है वो प्राइम मेंबर्स और Non-Prime मेंबर्स दोनों के लिए ही है। कॉल्स वगैरह सभी फ्री रहेंगे। और अगर डाटा की बात की जाए तो 28 जीबी डाटा यानी कि रोज़ाना एक जीबी डाटा मिलेगा Jio Prime मेंबर्स को। जो Jio Prime मेंबर्स है आप देख सकते हैं, Jio Prime मेंबर्स को पर डे वन जीबी डाटा मिलेगा 28 डेज तक, यानी कि 28 जीबी डाटा आपको हाई स्पीड पर मिलेगा और उसके बाद आपका स्पीड जो रिड्यूस हो जाएगा 128 के बी पी एस में। अगर Non-Prime मेंबर्स की बात की जाए तो तीन सौ तीन रुपये में उनको मिलेगा सिर्फ two point five G B data, यानी कि यहाँ पर तो काफ़ी अंतर आ गया है 303 के रिचार्ज में भी। और जो वैलिडिटी रहेगा दोनों प्लान्स का दोस्तों वो रहेगा हमारा 28 डेज़ का। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट रिचार्ज की। जो नेक्स्ट रिचार्ज आता है हमारा दोस्तों, वो नेक्स्ट रिचार्ज हमारा आता है दोस्तों अब 499 रुपीज़ का, यानी कि 499 का जो रिचार्ज है दोस्तों, इसकी बात की जाए तो इसमें जो डाटा मिलेगा वो हमें अनलिमिटेड डाटा मिलेगा, यानी कि आपकी जो स्पीड है वो कुछ रिड्यूस हो जाएगी दो जी बी डाउनलोड करने के बाद में पर डे, यानी कि जो प्राइम मेंबर है वो रोज़ाना दो जी बी डाटा डाउनलोड कर पाएंगे। जो 303 में हमें डाटा मिल रहा था वो पर डे वन जी बी डाटा मिल रहा था प्राइम मेंबर्स को, लेकिन जो 499 का रिचार्ज है उनमें प्राइम मेंबर्स को मिलेगा दिन का दो जी बी डाटा और उसके बाद आपका स्पीड रिड्यूस हो जाएगा। अगर Non-Prime मेंबर्स की बात की जाए तो उनको सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये में सिर्फ पाँच जी बी डाटा मिलेगा। तो दोस्तों काफ़ी अंतर है पाँच जी बी और छप्पन जी बी डाटा में, और जो वैलिडिटी रहेगा दोनों प्लान्स का दोस्तों वो आपका रहेगा 28 डेज का। अब नेक्स्ट रिचार्ज की तरफ चलते हैं। जो नेक्स्ट रिचार्ज है वो है 999 रुपीज़ का। दोस्तों यहाँ पर काफ़ी डिफरेंस आ गया है 999 यानी कि 499 और 999 में जो फ़र्क है दोस्तों वो आपको दिखाई देगा वैलिडिटी में। यहाँ पर जो वैलिडिटी रहेगा इस रिचार्ज का वो प्राइम मेंबर्स और Non-Prime मेंबर्स दोनों के लिए रहेगा 60 डेज का, लेकिन जो प्राइम मेंबर है दोस्तों उनके लिए वैलिडिटी 60 डेज है और Non-Prime मेंबर्स के लिए यहाँ पर वैलिडिटी कम रहेगा और वो वैलिडिटी रहेगा 30 डेज का, यानी कि 999 में 30 डेज सिर्फ मिलेंगे Non-Prime मेंबर्स को, लेकिन डबल वैलिडिटी मिलेगा 60 डेज का जो प्राइम मेंबर्स रहेंगे वो। और लेकिन जो डाटा रहेगा उसमें आपकी कोई लिमिट नहीं रहेगी, आपको जो प्राइम मेंबर्स रहेंगे उनको मिलेगा सिक्सटी जी बी डाटा और उसके बाद जो Non-Prime मेंबर्स हैं उनको twelve point five G B data मिलेगा। जो ये सिक्सटी जी बी डाटा रहेगा प्राइम मेंबर्स के लिए उसको आप कभी भी यूज़ कर पाएंगे, इसमें कोई लिमिट नहीं है कि दिन का आप कितना जी बी डाटा यूज़ करें, चाहे तो आप सिक्सटी जी बी को एक दिन में ख़त्म करें चाहे दो दिन में ख़त्म करें, वो आपका ऊपर डिपेंड करेगा दोस्तों। अब नेक्स्ट रिचार्ज की तरफ चलते हैं। जो नेक्स्ट रिचार्ज आता है दोस्तों वो आता है उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये का। जो उन्नीस सौ निन्यानवे का रिचार्ज होगा दोस्तों इसमें प्राइम मेंबर्स को मिलेगा एक सौ पच्चीस जी बी डाटा और जो Non-Prime मेंबर्स हैं उसको मिलेगा तीस जी बी डाटा।
इसमें आपकी जो स्पीड रहेगी दोस्तों वो कम हो जाएगी एक सौ पच्चीस जी बी डाउनलोड करने के बाद में। जो नेक्स्ट रिचार्ज की तरफ चलते हैं, लेकिन इसकी वैलिडिटी मैं बना बता देता हूं दोस्तों, 1999 में जो आपकी वैलिडिटी रहेगी, जो प्राइम मेंबर्स रहेंगे उनके लिए 90 डेज की वैलिडिटी रहेगी और Non-Prime मेंबर्स हैं उनको सिर्फ 30 डेज का वैलिडिटी मिलेगा। यानी कि Non-Prime मेंबर्स के लिए कोई 30 डेज से ज़्यादा वैलिडिटी का कोई plan अभी तो फिलहाल है नहीं। आप देखते हैं नेक्स्ट रिचार्ज में वैलिडिटी Non-Prime मेंबर्स के लिए ज़्यादा मिलती है या नहीं मिलती है। तो नेक्स्ट रिचार्ज आता है चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का, जिसमें प्राइम मेंबर्स को मिलेगा तीन सौ पचास जी बी डाटा और जो Non-Prime मेंबर्स हैं उनको मिलेगा सिर्फ हंड्रेड जी बी डाटा। और जो प्राइम मेंबर्स की वैलिडिटी रहेगी दोस्तों वो 180 डेज यानी कि 6 महीने की वैलिडिटी रहेगी, लेकिन Non-Prime मेंबर्स जो रहेंगे उनको जो वैलिडिटी मिलेगा वो सिर्फ 30 डेज का वैलिडिटी मिलेगा। काफ़ी अंतर आ गया दोस्तों यहाँ पर, तो वैलिडिटी में ही 5 मंथ्स का डिफरेंस है। आप नेक्स्ट रिचार्ज की तरफ चलते हैं। जो नेक्स्ट रिचार्ज है वो है हमारा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, जिसमें हमको मिलेगा प्राइम मेंबर्स को सात सौ पचास जी बी डाटा और Non-Prime मेंबर्स को सिर्फ दो सौ जी बी डाटा मिलेगा। और जो इसका वैलिडिटी रहेगा प्राइम मेंबर्स के लिए रहेगा 360 दिनों का, लगभग एक साल का वैलिडिटी रहेगा। और जो Non-Prime मेंबर्स हैं उनका वैलिडिटी सिर्फ 30 डेज रहेगा। अगर आपको लॉन्ग टर्म्स के लिए plan लेने हैं तो आप Jio Prime मेंबर्स के लिए ही जाइए, क्योंकि यहाँ पर लॉन्ग टर्म्स के लिए plan अवेलेबल है, लेकिन Non-Prime मेंबर्स के लिए कोई लॉन्ग टर्म का plan अभी अवेलेबल नहीं है। और आगे Jio ने ये घोषणा की है कि Non-Prime मेंबर्स जो हैं उनके लिए इतने plan नहीं आएंगे, लेकिन जो प्राइम मेंबर्स हैं उनके लिए काफ़ी और plan आ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको सिर्फ कॉलिंग वगैरह के लिए जो Jio का plan लेना है तो आप Non-Prime यूज़ कर सकते हैं। अगर आप डाटा यूज़ करना चाहते हैं Jio का तो आपके लिए सिर्फ नो जो प्राइम membership है वो ही अच्छी रहेगी। दोस्तों Jio ने कुछ बूस्टर पैक भी अवेलेबल कराए हैं, क्योंकि अगर आपका डाटा ख़त्म हो जाता है तो आप यहाँ पर बूस्ट पैक भी ले सकते हैं, जो इलेवन रुपीज़ में आपको मिलेगा जीरो पॉइंट वन जी बी यानी कि हंड्रेड एम बी डाटा मिलेगा। वैलिडिटी नहीं है दोस्तों, ये सिर्फ बूस्टर पैक है, आपकी वैलिडिटी में ही ऐड हो जाएंगे। जो फिफ्टी वन रुपीज़ है उसमें आपको वन जी बी डाटा मिलेगा, नाइन्टी वन में आपको टू जी बी डाटा मिलेगा और टू हंड्रेड वन रुपीज़ में आपको फाइव जी बी डाटा मिलेगा। और उसके बाद आता है 301 का लास्ट रिचार्ज, जिसमें आपको दस जी बी डाटा मिलेगा। तो दोस्तों अगर डाटा आप यूज़ करना चाहते हैं Jio का और यूज़ करते हैं अच्छी तरह से तो आपको प्राइम membership ले लेनी चाहिए। अगर आप सिर्फ कॉलिंग वगैरह के लिए Jio यूज़ करते हैं तो प्राइम membership आपके लिए इतनी अच्छी नहीं रहेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।